क्या भारत के पूर्व उपराष्ट्रपति Hamid Ansari Pakistan के स्लीपर सेल हैं? क्या जिस देश ने 10 साल तक उनको उपराष्ट्रपति का पद दिया, क्या उसी को तोड़ने की वो साजिश रच रहे थे? जी हाँ, ये सभी चर्चाएं हो रही हैं इस समय सोशल मीडिया पर, इंटरनेट पर। तमाम जो लोग हैं वो इस बारे में चर्चा कर रहे हैं और चर्चा का कारण है एक खुलासा, जो खुलासा खुद किया है पाकिस्तानी पत्रकार Nusrat Mirza ने। Nusrat Mirza की अगर माने तो उनका कहना है कि जब वो भारत में आए थे तो उनकी मदद की पूर्व उपराष्ट्रपति Hamid Ansari ने। Hamid Ansari उस समय भारत के उपराष्ट्रपति थे और उन्होंने पाकिस्तानी पत्रकार Nusrat Mirza की उस समय मदद की जब वो ISI के लिए यहां से जानकारी इकट्ठी कर रहा था। पाकिस्तानी पत्रकार Nusrat Mirza का यह कहना है कि Hamid Ansari, जो कि उस समय उपराष्ट्रपति थे, उन्होंने भारत का मेहमान बनाकर उसे Pakistan से बुलाया था और ISI के लिए तमाम वो जानकारी जो चाहता था वो उसने भारत से इकट्ठा की और ISI को सौंपी और इसमें मदद की भारत के पूर्व उपराष्ट्रपति Hamid Ansari ने। उसका यह भी कहना है कि साथ के साथ छप्पन अलग-अलग मुस्लिम जो सांसद थे भारत के, उन्होंने भी उसकी मदद की। आमतौर पर Pakistan से आए हुए या किसी भी अन्य देश से आए हुए मेहमान को भारत में तीन शहरों में जाने की इजाजत मिलती है, लेकिन पाकिस्तानी पत्रकार जो ISI के लिए जानकारी इकट्ठी कर रहा था उसे भारत सरकार के द्वारा, उस समय की तत्कालीन Congress सरकार के द्वारा बड़े शहरों में जाने की इजाजत दे दी जाती है और वो भी बहुत ही आसानी से। तो क्या उस समय की सरकार, क्या उस समय के उपराष्ट्रपति वाकई में ISI के लिए काम कर रहे थे? क्या ISI को सहयोग कर रहे थे? ये सवाल तमाम जनता, तमाम जो लोग हैं वो जानना चाहते हैं। जब से एक्सक्लूसिव इंटरव्यू सामने आया है Nusrat Mirza का। दरअसल आपको बता दें कि जो पूर्व उपराष्ट्रपति Hamid Ansari हैं, अपनी देश विरोधी बयानबाजियों के लिए पहले भी जाने जाते रहे हैं। जब वो ईरान में भारतीय राजदूत के तौर पर काम कर रहे थे तो उनके ऊपर कई बड़े गंभीर आरोप लगे थे और आरोप लगाने वाले कई बड़े रॉ के अधिकारी थे। उनका मानना था कि Hamid Ansari वहां पर भारतीय राजदूत के तौर पर नहीं बल्कि भारत की सेंसिटिव इंफॉर्मेशन लीक करने का काम कर रहे थे। समय समय पर Hamid Ansari ऐसे बयान देते रहते हैं जिससे सेकुलरिज्म के नाम पर जो लोग भारत के अंदर में दुकान चला रहे हैं उनको कंटेंट मिलता रहे। हाल ही में उन्होंने एक ऐसा बयान दिया था और उस बयान में उन्होंने कहा था कि किस तरह से कट्टर राष्ट्रवाद या आक्रामक राष्ट्रवाद भारत में कोरोना से भी बड़ी महामारी है। पूरी दुनिया जिस जिन्ना को फाउंडर ऑफ Pakistan के नाम से जानती है, Hamid Ansari उसका भी बचाव कर चुके हैं और भारत और Pakistan के बंटवारे का जिम्मेदार भारत को बता चुके हैं। देश भर में हुई धर्म संसदों के खिलाफ भी बयानबाजी Hamid Ansari करते रहते हैं और हाल ही में नुपुर शर्मा के विवाद पर भी उन्होंने कहा था कि पैगंबर मोहम्मद ने जो पैगंबर मोहम्मद पर जिसने भी टिप्पणी की है उसे हल्के में ना लिया जाए। और जब देश का कोई बड़ा मुस्लिम नेता, भारत देश का पूर्व उपराष्ट्रपति जब इस तरीके की बयानबाजी देता है तो देश के अंदर कट्टरपंथी मौलाना, जो लोग देश को जलाने की सोच रखते हो, वो उन लोगों के हौसले क्या बुलंद नहीं होंगे। और इस तरीके के लोगों के हौसले जब बुलंद होते हैं तो क्या परिणाम आते हैं वो हम उदयपुर में और अमरावती में देख ही चुके हैं। पूर्व उपराष्ट्रपति Hamid Ansari और जी News के एंकर अमन चोपड़ा का ये इंटरव्यू आपने जरूर देखा होगा, किस तरह से अमन चोपड़ा ने एक एक करके तमाम परतें इनकी खोली थी और पूरे देश को दिखाया था कि Hamid Ansari जिस तरीके की बयानबाजी देते हैं उसमें और असलियत में क्या फर्क है। और जब सवाल राष्ट्रवाद के आने शुरू हुए तो Hamid Ansari बीच में ही इंटरव्यू छोड़कर भाग गए थे। अपने जवाब में पूर्व उपराष्ट्रपति Hamid Ansari ने यह कहा है कि उन्होंने किसी भी तरह के प्रोटोकॉल को नहीं तोड़ा है और भारत के अंदर उन्होंने पाकिस्तानी पत्रकार Nusrat Mirza को इनवाइट नहीं किया था। और उनका यह कहना है कि उन्होंने जिस भी मेहमान को भारत में इनवाइट किया सिर्फ विदेश मंत्रालय की सलाह पर किया था। और उन्होंने अपने ईरान के कार्यकाल के दौरान लिए गए तमाम फैसलों को लेकर तमाम अपने कार्यकाल के बारे में भी सफाई दी है। ये पूरा जो पत्र है वो उन्होंने जारी किया है और लोगों को एक जवाब देने की कोशिश की है, लेकिन अभी भी सवाल वही बने हुए हैं। लोग ये जानना चाहते हैं कि क्या वाकई में भारत का उपराष्ट्रपति Pakistan की मदद के लिए, Pakistan की एजेंसीज की मदद के लिए भारत की इंफॉर्मेशन लीक करा सकता है। अगर पाकिस्तानी पत्रकार Nusrat Mirza के बयान में एक परसेंट भी सच्चाई है तो भारत का हर नागरिक इसका जवाब जानना चाहता है और उसकी गंभीरता से जांच होनी चाहिए। इस तरीके की अपील लोग जो है वो कर रहे हैं। तो Hamid Ansari के किस्से जो हैं वो तमाम हैं। O News हिंदी आपको लगातार इस पूरे मामले पर अपडेट देता रहेगा। आप हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए। आपके मन में भी अगर Hamid Ansari को लेकर के कोई सवाल है या कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है जो आप O News हिंदी चैनल तक पहुंचाना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। आप देखते रहिए O News हिंदी। धन्यवाद, जय हिंद।